चार महीने से वेतन न मिलने से नाराज पेड काटने वाले मजदूरों ने दुर्गवन विभाक कार्याले में प्रदर्शन करते हुए अपना विरोध प्रदर्शन किया दुर्ग शहर में सडक चौरी करन के अंतरगत आने वाले पेड काटने की जिम्मेदारी लगभग 25 मजदूरों को दी गई थी पुलगाओं मिनी माता चौक से क्राम अंडा तक सडक चौरी करन के दौरान 1097 पेडों की कटाई की जानी थी जिसमें 950 पेडों की कटाई पूरी हो चुकी है लेकिन वन विभाग के अधिकारियों के द्वारा चार महिने से मजदूरों को भुकतान नहीं किये जाने को लेकर मजदूरों ने विभागी कारियाले में अपनी मांगों को लेकर विरोज जताया और अपने बकाया वेतन जल्द देने की मांग की पुलगाओ रोड का लकड़ी कर जाई बारक किलूमीटर का था जिस कटाई को 1097 पेड था 1097 में सारे पेड कार दिये गए 147 पेड बचे हैं सारे पेड की कटाई करके पुलगाओ डिपो अंडर डिपो में लकड़ी ले जाके ठपी करके चटा मारके तius काम पर्वाया गया और काम करके हम उसको कंपीट करके दे दिये हैं 147 पेड बचे हुए हैं जिसको हमारे व्यवाद की आरिकारी बोलते हैं उस पेड को पटाई किया जाए लेकिन हमारे मजदूर लोग एक भी रूपए का भुकतान नहीं किया गया है इसलिए हम लोग काम को रोब दी हैं और हमारा पेमेंट कई बार हम रेंजर के पास गया है लेकिन हमारा पेमेंट अभी तक नहीं किया गया हम लोग उससे बहुत परिशान है और आगे का भी काम हम लोग को बोलते हैं कि हम दूसरे से करवा रहे हैं हमको पे पीड़ादूडी द्वारा जो हमारा स्टेंडर्ड राश्य हस्तान्तृत्त किया गया था वहां पे ब्रिक्ष ही कट आई चल रही है और यहां पे कुछ ब्रिक्ष ऐसे हैं जिनको हम ट्रांसलोकेंट करना चाह रहे हैं ऑब कुछ ब्रिक्ष है जो कि बिजली के जो तार है उसके आजुपآचु है और इस यह बिधु आट रही है वहां पर कुछ जगह पावर करके भी हम को काटेंगा कोई काम किसी और को नहीं दिया जाएगा जो वं बीवाग डोला ही किया जाएगा बेरहाल कुछ वहाँ पे 36-37 विक्ष ऐसे हैं जो की काफी पुराने हैं जो की पीपल के विक्ष हैं जिसको हम लोग चाह रहे हैं कि उसको ना काटें और उसको ट्रांसलोकेट कर दिया जाएं अगर इसमें ऐसा कुछ है कि पेमेंट नहीं हुआ है तो उसमें कारवाही की जाएगी और सब जो भी मजदूर काम किये हैं उनका पेमेंट किया जाएगा। न्यू वीडियोस की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूस को और बैल आइकन को दबाएं।